तो Photosynthesis in Highier Plants में अब हम लोग जब आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पर हम लोग को पढ़ने का है लाइट रिएक्शन और उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे डार्क रिएक्शन। तो पहले हम लोग लाइट रिएक्शन में जान लेते हैं क्या क्या होता है। यहाँ पर आपको लाइट का एब्जॉर्प्शन होगा, फिर वाटर का स्प्लिटिंग होगा, ऑक्सीजन का भी रिलीज होगा और हम लोग को एटीपी और एनएडीपीएच दोनों फॉर्मेशन होता हुआ यहाँ पर दिखेगा। ठीक है, तो अब हम लोग आगे बढ़ें तो हम लोग देखते हैं कि पिगमेंट्स जो ऑर्गेनाइज रहता है कहाँ पर रहता है, लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स में। यहाँ पे दो तरह का आपको यहाँ पे सिस्टम है, एक फोटो सिस्टम वन और दूसरा है अपना फोटो सिस्टम टू। ये फोटो सिस्टम वन जो है 700 मैक्सिमम 700 नैनोमीटर का वेवलेंथ को ये एब्जॉर्ब कर पाता है और फोटो सिस्टम टू जो है मैक्सिमम 618 नैनोमीटर वेवलेंथ के लाइट का एब्जॉर्प्शन कर पाता है। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं कि फोटो सिस्टम का नाम जो है NCERT का लाइन है कि ये जो नाम है किसके अकॉर्डिंग टू their discovery, उसके डिस्कवरी के अकॉर्डिंग रखा गया है। ठीक है, यूज में फोटो सिस्टम टू जो है ये पहले आता है और फोटो सिस्टम वन ये बाद में आता है, ये नॉन साइक्लिक में, और साइक्लिक में तो एक ही है सिर्फ अपना फोटो सिस्टम वन, तो ये हम लोग आगे देखने वाले हैं। तो एंटेना है जहाँ आपको लाइट हार्वेस्टिंग कॉम्प्लेक्स, इसके पास सारा पिगमेंट होता है, एक सिर्फ एक पिगमेंट छोड़ करके वो है अपना मेजर पिगमेंट क्लोरोफिल ए, जिसके पास होता है क्या, ये फॉर्म करता है अपना रिएक्शन सेंटर फोटो सिस्टम वन और फोटो सिस्टम टू। इसके बारे में हम लोग सब कुछ बता चुके हैं आप लोगों को। ये 618 नैनोमीटर पे एब्जॉर्ब करता है, पीक, पीक, अ, इसका जो वेवलेंथ है जो मैक्सिमम है, तो इसके कारण से इसको हम लोग पी सेवन हंड्रेड और पी एट हंड्रेड यहाँ पे वर्ड यूज कर रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन का प्राइमरी एक्सेप्टर कौन है। इलेक्ट्रॉन का प्राइमरी एक्सेप्टर फोटो सिस्टम वन में अलग है, फोटो सिस्टम टू में अलग है। फोटो सिस्टम टू का अगर बात करोगे तो यहाँ पे आपको जो प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है वो है फियोफाइटिन। ठीक है, वो है फियोफाइटिन, और जो हमारा फोटो सिस्टम वन में है वो है अपना आयरन सल्फर प्रोटीन। ठीक है, ये हम लोग आगे चल करके देखने वाले हैं। फिर हम लोग है टर्मिनल एक्सेप्टर, जो सबसे लास्ट में इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करेगा वो कौन है, चाहे दोनों, दोनों में से कोई भी फोटो सिस्टम हो, एन ए डी पी। ठीक है, ये है nicotine diamide, nicotinamide adenine dinucleotide phosphate. ठीक है, यहाँ तक हम लोग को क्लियर है सब चीज़। अब हम लोग लाइट रिएक्शन में कुछ इवेंट्स देखते हैं, जितना भी सारा इवेंट्स हो क्या करेंगे, फिर हम लोग उसका रिक्वायरमेंट भी देखेंगे। जैसे एक्साइटेन, एक्साइटेशन ऑफ क्लोरोफिल। ठीक है, क्लोरोफिल का हम लोग एक्साइटेशन यहाँ पे, तो यहाँ पे हम लोग को रिक्वायरमेंट में क्या होना चाहिए, फोटो सिस्टम वन और फोटो सिस्टम टू दोनों होना चाहिए अपने पास। फिर इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम या फिर इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन जब हम लोग देखेंगे तो यहाँ पे रिक्वायरमेंट में आपको क्या क्या होना चाहिए, प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होना चाहिए, फिर टर्मिनल इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर होना चाहिए और इलेक्ट्रॉन कैरियर होना चाहिए जो इलेक्ट्रॉन को कैरी करेगा प्राइमरी से लेकर के टर्मिनल तक। ये हो गया अपना। फिर हम लोग इस आगे का इवेंट बढ़ते हैं तो यहाँ पे अपना है splitting of H two, water का स्प्लिटिंग हो रहा है। यहाँ पे अपने पास ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स या फिर एच टू मतलब वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स या फिर मिनरल क्लोरीन या फिर कैल्शियम क्लो, ये सारी चीज़ हम लोग को वहाँ पे ज़रूरत पड़ने वाली है, इसका हम लोग भर के भर भर के वहाँ पे यूज़ देखने वाले हैं। अब लास्ट में अपना है जो एन ए डी पी एच का सिंथेसिस होता है, जिसको हम लोग N A D P H two बोल देते हैं या फिर N A D P H plus H plus I ऐसे बोल देते हैं। इसका जो सिंथेसिस होता है इसमें आपको ज़रूरत होना N A D P plus का ज़रूरत पड़ेगा, जो कि आपको एक इलेक्ट्रॉन लेकर वहाँ से क्या कर लेगा, ये एन ए डी पी एच का ये फॉर्मेशन कर लेगा। फिर अपने पास होना चाहिए वहाँ पे इससे भी पहले एफ एन आर, इसको हम लोग बोलते हैं ferredoxin N A D P reductase, ठीक है, ये अपने पास होना चाहिए। और अपना लास्ट इवेंट एक और है जो हम लोग को पढ़ना है, वो है अपना main ATP synthesis. N A D P H का नॉन इलेक्ट्रॉन में क्या होगा कि आ, ठीक है, क्लिक फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन ये आपको कहाँ मिलेगा, स्ट्रोमा लेमली में देखने के लिए मिलेगा। फिर जब आप लोग देखोगे इसका रिक्वायरमेंट एक टर्म पढ़ते हैं केमी और हाइपो मेम्ब्रेन देख बारे में देखेंगे, फिर प्रोटॉन ग्रेडियंट के टर्म समझेंगे, लोग को जो ज़रूरत होने वाला है ATP synthesis complex C F naught to C F one, ठीक है, सी एफ नॉट से सी एफ वन, ये जो हम लोग का समझने वाली टर्म है ये हम लोग वहाँ पे डायग्राम के हिसाब से कंप्लीट समझेंगे वहाँ पे अच्छे से। अब हम लोग इलेक्ट्रॉन कैरियर का बात करते हैं, तो जो अपना सबसे पहला इलेक्ट्रॉन कैरियर है, ठीक है, प्राइमरी इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर प्लास्टोक्विनोन, ये क्या करता है, इलेक्ट्रॉन को, ये इलेक्ट्रॉन भी एक्सेप्ट करता है और एच प्लस आयन का भी एक्सेप्टर है, ये प्रोटॉन का भी एक्सेप्टर है। और ये क्या बन जाता है एक्सेप्ट करके, ये बन जाता है प्लास्टोक्विनॉल। प्लास्टोक्विनोन से एक्सेप्ट करके क्या बन जाता है ये प्लास्टोक्विनॉल। फिर अपना है साइटोक्रोम बी सिक्स एफ, जिसको हम लोग शॉर्ट में इस तरह से लिखते हैं, और ये सिर्फ क्या है, इलेक्ट्रॉन कैरियर है, और ये इलेक्ट्रॉन पास करेगा किसको, प्लास्टोसाइनिन के पास। अब जब ये प्लास्टोसाइनिन के पास इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करेगा तब हम लोग वहाँ देखते हैं वहाँ क्या हो रहा है, ये भी क्या है, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर ही है, और ये थैलाकॉइड मेम्ब्रेन के इनर सरफेस पे प्रेजेंट रहता है, जिसको इलेक्ट्रॉन किसको पास करता है, फोटो सिस्टम वन को पास करता है। फिर हम लोग बात करते हैं इसके आगे फेरेडॉक्सिन, ठीक है, फोटो सिस्टम वन के पास ये जाएगा फेरोडॉक्सिन के पास, जो भी, वो भी क्या है, सिर्फ इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर है, और ये आउटर सरफेस थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन के आउटर सरफेस पे ये प्रेजेंट रहता है। फिर हम लोग का लास्ट में आता है एफ एन आर, जो कि outer surface of thylakoid membrane के ये भी आउटर सरफेस पर ही प्रेजेंट है। तो इसके बारे में हम लोग को उतना कुछ ज़्यादा फिलहाल जानना नहीं है। तो हम लोग लाइट रिएक्शन में आगे बढ़ते हैं। जब हम लोग लाइट रिएक्शन में आगे बढ़ेंगे तो यहाँ पे आपको देखने मिलेगा नॉन साइक्लिक फोटो फॉस्फोराइलेशन, जहाँ के हम लोग जेड स्कीम के बारे में देखेंगे। ये देखो, ये रहा अपना जेड, ऐसे करके बनता है अपना जेड, ठीक है। तो यहाँ पे देखो क्या होता है, जैसे ही 680 नैनोमीटर का लाइट यहाँ पर आपको वेवलेंथ, वेवलेंथ का लाइट आपको यहाँ पे पड़ेगा, तो ये क्या होगा, लाइट को एब्जॉर्ब करना शुरू करेगा और अंदर में वाटर स्प्लिटिंग होगा, तो यहीं से क्या होगा, इलेक्ट्रॉन टूटेगा और ये इलेक्ट्रॉन ये कैप्चर करके आप अपने आगे ट्रांसफर करेगा फियोफाइटिन के पास, ठीक है। सॉरी, वहाँ पर हम लोगों ने प्लास्टोक्विनोन का दिया था, जबकि फियोफाइटिन प्राइमरी एक्सेप्टर है, हम लोग पहले भी देख चुके हैं इसके, इसके बारे में हम लोग अभी जस्ट थोड़ा देर पहले बात किए। फिर फियोफाइटिन क्या करेगा, अपना इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करेगा प्लास्टोक्विनोन के पास और प्लास्टोक्विनोन से साइटोक्रोम बी सिक्स के पास, यहीं पर आपको एटीपी का फॉर्मेशन होता हुआ दिखेगा। फिर प्लस साइटोक्रोम बी सिक्स एफ क्या करेगा, प्लास्टोसाइनिन के पास करेगा ट्रांसफर, और ये प्लास्टोसाइनिन किसको ट्रांसफर करेगा, फोटो सिस्टम वन को ट्रांसफर करेगा। यहाँ से आपको अप हिल होता हुआ दिखेगा प्रोसेस, यहाँ से डाउन हिल, फिर एक बार अप हिल। तो यहाँ पे आपको जेड का फॉर्मेशन दिखता है, इसको हम लोग क्या बोल दे रहे हैं, जेड स्कीम बोल दे रहे हैं, ठीक है।
यहाँ तक क्लियर है। फिर फोटो सिस्टम वन जो है किसको ट्रांसफर करेगा, आयरन सल्फर को ट्रांसफर करेगा और आयरन सल्फर फेरोडॉक्सिन को, फिर फेरोडॉक्सिन एफ एन आर को, और एफ एन आर के पास क्या होगा, एन ए डी पी एच पास यहाँ पे मिला करके क्या बन जाएगा, यहाँ पे एन ए डी पी एच का सिंथेसिस होता हुआ आपको दिख जाएगा यहाँ पे क्लियर क्लियर कट, ठीक है। एकदम सिंपल सिंपल टर्म है, आपको ये इतनी सारी चीज़ समझ में आनी चाहिए। और यहाँ जो पी एस वन है अपना, ये हमेशा कितना मैक्सिमम पिक पिक कितना वैल्यू है इसका, सेवन हंड्रेड नैनोमीटर वेवलेंथ का ये लाइट को एब्जॉर्ब करेगा हमेशा, इसका पिक वैल्यू है। NCERT का लाइन है, क्लियर कट लाइन है, तो आप वहाँ से भी समझ सकते हो। वो था अपना नॉन साइक्लिक, और यहाँ पे होगा साइक्लिक, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। अब देखो यहाँ पर क्या होगा कि अपना फोटो सिस्टम वन हमेशा से सेवन हंड्रेड नैनोमीटर लाइट को कैप्चर कर रहा है, और यहाँ से सबसे पहले अपहिल होगा, यहाँ पर जा रहा है आयरन सल्फर के पास, फिर आ रहा है फेरोडॉक्सिन के पास, और फेरोडॉक्सिन के पास से ये जा रहा है अपना प्लास्टोक्विनोन के पास। अब साइकिल यहाँ से होगा रिपीट, साइटोक्रोम बी सिक्स के एफ के पास, और यहीं पर क्या होता है अपना एटीपी का फॉर्मेशन होता हुआ दिखता है। फिर ये प्लास्टोसाइनिन के पास ट्रांसफर करता है, और ये फिर से क्या किसको दे दे रहा है, प्लास्टोसाइनिन हमेशा किसको देता है, फोटो सिस्टम वन को देता है हमेशा से इलेक्ट्रॉन, ठीक है। अब देखो यहाँ से आपको अप हिल, फिर यहाँ पे आपको डाउन हिल दिखता दिखेगा, ठीक है। यहाँ पे कोई जेड का आपको फॉर्मेशन होता हुआ नहीं दिख रहा है, यहाँ पे कोई जेड स्कीम हम लोग नहीं पढ़ रहे हैं। अब हम लोग को यहाँ पे क्या क्या नहीं दिख रहा है, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, क्या क्या नहीं दिख रहा है जो हम लोग को साइक्लिक नॉन साइक्लिक में दिख रहा था। फोटो सिस्टम टू प्रेजेंट है यहाँ पर, बिल्कुल नहीं है, यहाँ पर फोटो सिस्टम टू नहीं है। क्या एन ए डी पी एच का फॉर्मेशन हो रहा है, बिल्कुल नहीं हो रहा है। क्या यहाँ पे ऑक्सीजन इवॉल्विंग कॉम्प्लेक्स यहाँ पर है, बिल्कुल नहीं है। वाटर का स्प्लिटिंग हम लोग देखे, बिल्कुल भी नहीं देखे। ओ टू का भी Evolution नहीं हो रहा है, और यहाँ पे एफ एन आर का भी कोई रोल नहीं दिख रहा है। ये सारी चीज़ें यहाँ पर नहीं दिख रहा है जो कि हम लोग को नॉन साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन में दिख रहा था, ठीक है। तो I hope कि यहाँ तक आपको पूरा तरह क्लियर, पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। आप लोग को क्या करना है, आपको डेली शाम में यहाँ पर सेवन से एट होगा क्वेश्चन प्रैक्टिस, ठीक है। सात से आठ यहाँ पे डेली होगा क्वेश्चन प्रैक्टिस, जहाँ के आपको top ten to twenty questions को लाया जाएगा। आप लोग को यहाँ पर क्या करना है, उसमें पार्टिसिपेट करना है और हम लोग इसको सॉल्व करेंगे, अच्छे से तरीके से करेंगे। तो चलो चलिए ठीक है, तो हम लोग रखेंगे आज का लेक्चर को यहीं तक, क्योंकि इतना में ही आप लोग का काफ़ी ज़्यादा हो जाएगा फिर। तो इतना का आप लोग नोट्स बना लो स्क्रीन को पॉज करके, फिर आप लोग आगे बढ़ सकते हो। जब हम लोग नेक्स्ट लेक्चर यहाँ पे आपको नेक्स्ट लेक्चर अपलोड मिल जाएगा, तो आप लोग सारे लेक्चर का जो है ना Playlist चेक कर लिया करो। इसी चैनल के Playlist पे जब आप जाओगे तो वहाँ पे आपको सारे लेक्चर सीरियल वाइज मिल जाएंगे। तो I hope कि आपको ज़्यादा बेटर फील होगा, ज़्यादा आपको अच्छा लगेगा, ठीक है। चलिए आप लोग तैयारी करते।